गुड मॉर्निंग दोस्तों, नमस्कार। आपका हमारे channel G S B Vaibhav Chandra पर स्वागत है। मैं अनुभव चंद्रा आपका एक बार फिर स्वागत करता हूँ। आज मैं आपको वाराणसी का उद्गम और इसका विकास क्रम के विषय में आपको बताने की कोशिश करूँगा। आप लोग अंत तक इस वीडियो पर बने रहिए। वाराणसी या वाराणसी को तीन नामों से जाना जाता है, वाराणसी, Banaras और काशी। सर्वप्रथम काशी का जो विकास हुआ था, इसका नाम या उल्लेख जो है प्राचीन ग्रंथ ऋग्वेद और बौद्ध ग्रंथ अंगुत्तर निकाय में सोलह महाजनपदों में से वाराणसी भी एक महाजनपद था। वाराणसी को निर्माण करने का श्रेय या स्थापित करने का श्रेय भगवान शंकर को जाता है। अब इस नगरी का स्थापना किस प्रकार किया गया था, यह एक रोचक कहानी है। पुराणों के अनुसार हम बता रहे हैं, लिंग पुराण के अनुसार। लिंग पुराण के अनुसार में उल्लिखित किया गया है कि एक बार माता पार्वती अपने पति भगवान शंकर से अनुरोध किया कि आप हमें अपने घर ले चले। तब उसमें वो कैलाश पर्वत पर स्थित थे, कैलाश पर्वत पर रहते थे, जहाँ भगवान शंकर का ससुराल था। और वो अपने ससुराल में रहते थे तो माता पार्वती को अच्छा नहीं लगता था। उन्होंने अपनी बातों को अपने पति के समक्ष रखा और अनुरोध किया कि आप हमें अपने घर ले चले और हमें अपने पिता के घर रहने में अच्छा नहीं लगता है। फिर भगवान शंकर ने उनकी बातों को रखते हुए माता पार्वती को लेकर Banaras आए, काशी आए और काशी विश्वनाथ ज्योतिर्लिंग में स्थापित हो गए। तो ये काशी को स्थापित करने का श्रेय जाता है लिंग पुराण के अनुसार। और जो वाराणसी शहर है वह वरुणा और अस्सी नदियों के मध्य बसा हुआ शहर है, जिस कारण से हम इसे वाराणसी नाम देते हैं। वाराणसी शहर पतित पावनी माँ गंगा के तट के बाएं तरफ बसा हुआ शहर है। Banaras को विश्व प्रसिद्ध रूप में प्रसिद्धि मिली है। प्रसिद्धि किस लिए है? हिंदू पुराणों में ऐसी मान्यता है कि वाराणसी में मृत्यु होने पर उन्हें मोक्ष की प्राप्ति होती है। वाराणसी में चौरासी घाटों, गंगा नदी के तट पर चौरासी घाट है, इस कारण से वाराणसी को घाटों का शहर भी कहा जाता है।
और काशी को लघु भारत की संज्ञा भी दी जाती है। वाराणसी को सांस्कृतिक राजधानी भी कहा जाता है। क्यों? इसके पीछे कारण है। वाराणसी को सांस्कृतिक राजधानी क्यों कहा जाता है? क्योंकि बनारस या काशी में प्राचीन समय से ही सभी धर्म एक सम, समान भाव से रहते हैं और काशी में विश्व के सभी संस्कृतियों का लक्षण देखने को मिलता है और सभी धर्म आपस में भाईचारे के रूप में रहते हैं। यहाँ तक कि बनारस में जितने भी मंदिर निर्माण शैली है, चाहे वो नागर शैली हो, द्रविड़ शैली हो या बेसर शैली हो, इसके साथ साथ मुग़ल काल के जितने भी स्थापत्य शैलियाँ होती हैं या मुग़ल कालीन स्थापत्य कला शैली और ब्रिटिश काल में जो यूरोपियन स्थापत्य शैलियाँ भी और इसके साथ साथ जापानी, चाइनीज़ और नेपाली मंदिरों की शैलियाँ भी वाराणसी में देखने को मिलता है। तो इस कारण से वाराणसी को भारत की सांस्कृतिक राजधानी भी कहा जाता है। आइए हम बात करते हैं अब बनारस में शिक्षा का केंद्र भी रहा है। प्राचीन समय से ही बनारस को शिक्षा का केंद्र माना जाता है। इसमें तीन विश्वविद्यालय प्रमुख रूप से हैं। पहला बनारस हिंदू विश्वविद्यालय, दूसरा महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ यूनिवर्सिटी और तीसरा संस्कृत संपूर्णानंद। भारत का एकमात्र संस्कृत यूनिवर्सिटी है, वो भी बनारस में स्थित है, संस्कृत संपूर्णानंद यूनिवर्सिटी, जिसकी स्थापना सत्रह सौ बानवे में जोनाथन दक्कन के द्वारा किया गया था। आइए अब हम आपको बताते हैं वाराणसी विश्व में क्यों प्रसिद्ध है। तो बनारस की कुछ चीज़ें जो है वो विश्व में प्रसिद्ध है, जैसे बनारसी साड़ी और बनारसी पान और बनारस के लोग, ये विश्व में प्रसिद्ध हैं, जिस कारण से बनारस का नाम दिन प्रतिदिन चर्चाओं में रहा करता है। और भारत की पवित्र नदी माँ गंगा के तट पर बसा हुआ भी ये नगरी है। पुराणों में ऐसी पुराणों में ऐसी मान्यता है कि माँ गंगा में स्नान करने से और काशी विश्वनाथ यानी शंकर जी का दर्शन करने से उनके सभी जो पाप होते हैं वो माँ गंगा में धुल जाते हैं। तो इस वजह से भी विश्व के जितने भी हिंदू धर्म को मानने वाले लोग होते हैं, उनका विचार होता है कि एक बार हम बनारस गंगा में स्नान कर और काशी विश्वनाथ जी का दर्शन कर लें।
तो दोस्तों, यहाँ हमारा यह वीडियो इस पर समाप्त करते हैं। नेक्स्ट वीडियो हम Banaras के विषय पर कल लेकर आएंगे और इसमें आपको बताएंगे कि सारनाथ क्यों प्रसिद्ध है, रामनगर क्यों प्रसिद्ध है, दशाश्वमेध घाट क्यों प्रसिद्ध है और भारत Banaras में मंदिरों का शहर क्यों कहा जाता है, Banaras को धार्मिक आधार पर सांस्कृतिक राजधानी क्यों कहा जाता है, इसका विषय पर चर्चा हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। आज के लिए नमस्कार।